Hello guys, once again welcome back my YouTube channel my A.K.Classes. Guys आज मैं आपके सामने यूपी बोर्ड जो हमारी इंग्लिश की बुक है प्रोज, उसमें first lesson a letter to God उसके लॉन्ग question-answers आपके सामने लेकर आया हूँ। क्योंकि ये जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं इस लेसन में जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो दो लॉन्ग क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। फर्स्ट आपका है write the character sketch of Lencho, और सेकंड जो मैं आगे बताऊंगा आपको वो कैरेक्टर स्केच होगा Post-Master का। तो गाइस जो मैं अब बताने जा रहा हूँ question number 1, write the character sketch of Lencho. तो गाइस स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Character Sketch of Lencho. शुरुआत हम गाइस इंट्रोडक्शन से करते हैं। इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन का मीन्स होता है प्रस्तावना। Lencho was a hard working farmer. Lencho एक कठिन कार्य करने वाला किसान था। He was very poor, वह बहुत गरीब था। He lived in a valley, वह एक घाटी में रहता था। ऑन the crest, crest मतलब होता है ऊपरी हिस्से पर, ऑफ ए लो हिल, एक निचली घाटी के, मतलब एक निचली घाटी थे तो उसके ऊपरी हिस्से पर वो एक घाटी में रहता था। He has the only house, उसका एकमात्र घर था इन the entire valley, पूरी घाटी में, पूरी घाटी में उसका एकमात्र घर था। He worked as an ox, वह कार्य करता था एज एन ऑक्स, एक बैल की तरह, इन his field, अपने खेत में। तो गाइज ये था हमारा इंट्रोडक्शन। आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी his firm faith in God, उसका दृढ़ विश्वास इन गॉड भगवान में, भगवान में उसका दृढ़ विश्वास। One day he had to face, एक दिन उसे सामना करना पड़ा ए बिग प्रॉब्लम, एक बहुत बड़ी समस्या का। His crops were completely destroyed, उसकी फसलें पूरी तरीके से नष्ट हो गई थीं बाय the hail storm, ओलों के तूफान के द्वारा। सो इसीलिए ही बिकेम वेरी सैड, वह बहुत दुखी हो गया। एज क्योंकि he was worried, वह चिंतित था अबाउट his family, अपने परिवार को लेकर, अपने परिवार को लेकर वह बहुत ज़्यादा चिंतित था। देयर वॉज नो वन, वहाँ कोई और नहीं था हेल्प हिम, उसकी सहायता करने के लिए। He has the only house, उसका एकमात्र घर था इन the entire valley, पूरी घाटी में। बट लेकिन Lencho had firm faith, Lencho को दृढ़ विश्वास था इन गॉड, भगवान में। तो गाइज ये थी हमारी सेकंड हेडिंग। अब हम नेक्स्ट हेडिंग पर बढ़ते हैं, ए लेटर टू गॉड, भगवान को एक पत्र। सो इसीलिए he wrote a letter to God, उसने एक पत्र लिखा टू गॉड, भगवान को। रिक्वेस्टिंग हिम, उनसे प्रार्थना करी, टू सेंड हिम, उसे भेज दे, ए हंड्रेड पीसीस, सौ पीसीस भेज दे।
He was not the least surprise. Least मतलब ज़्यादा, वह या थोड़ा सा भी कह सकते हो आप, वह थोड़ा सा भी आश्चर्यचकित नहीं था। व्हेन जब ही रिसीव्ड एन एनवलप, उसने प्राप्त किया एक खलता, एंड काउंटिंग मनी, पैसे गिने। इन his simple faith, साधारण से विश्वास में, ही बिलीव्ड, उसे विश्वास था, दैट की ही रिसीव्ड द मनी, जो उसने पैसे रिसीव किए हैं, प्राप्त किए हैं, डायरेक्ट फ्रॉम गॉड, वो सीधे भगवान से किए हैं, उसका ये विश्वास था। आगे बढ़ते हैं गाइस हमारी नेक्स्ट हेडिंग पर, कॉन्क्लूजन, निष्कर्ष। सो, इसीलिए फ्रॉम दिस स्टोरी, इस कहानी से इट डिस्क्राइब्स, ये वर्णन होता है दैट की Lencho was very simple and innocent, Lencho बहुत ही साधारण और मासूम था। ही हैड ग्रेट फेथ, उसका बहुत ज़्यादा विश्वास था इन गॉड, भगवान में। To see the great devotion, to see means देखकर, द ग्रेट डिवोशन इतनी भक्ति, ऑफ दिस मैन इस व्यक्ति की। The post master was also surprise, the post master डाकपाल, वॉज आल्सो भी आश्चर्यचकित था। मतलब जो लेंचो की भगवान के प्रति जो इतनी श्रद्धा थी, उनमें विश्वास था, उसको देखकर जो डाकपाल था वह भी आश्चर्यचकित हो गया था। तो गाइज ये था Character Sketch of Lencho. मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा Character Sketch of Lencho. अब हम आगे बढ़ते हैं अपने long question number 2, write the character sketch of post master. अब Post-Master का Character Sketch देखते हैं हम गाइस, ठीक है। तो हम शुरुआत करते हैं गाइस इंट्रोडक्शन से। Post master was a fat, डाकपाल एक मोटा एंड फ्रेंडली फेलो, एक मैत्रीपूर्ण व्यक्ति था। मतलब उसका जो व्यवहार था वो मित्रों जैसा था, जैसे हम एक मित्र के साथ बात करते हैं। He was a friendly nature, उसका व्यवहार भी मैत्रीपूर्ण था। एंड जॉयफुल मैन, एक खुशहाल व्यक्ति था। कौन? Post master. नेक्स्ट हेडिंग देखते हैं guys, kind hearted man. Kind hearted का मतलब होता है दयालु, दयालु व्यक्ति। Post master was a kind hearted man, post master एक दयालु हृदय वाला व्यक्ति था। How fun loving, कितना मज़ेदार था। व्हेन जब ही saw the letter to God, उसने भगवान के नाम पर जो पत्र आया था उसको देखा।
फर्स्ट, सबसे पहले तो जब उसने पत्र को देखा, ही लाफ्ड, वह हंसा, एट लेंचोज लेटर, Lencho के पत्र पर। बट लेकिन, सून जल्द ही, ही बिकेम सीरियस, वह गंभीर हो गया। He was surprised, वह आश्चर्यचकित था, एट द फेथ, विश्वास से, that Lencho had in God, जो कि Lencho का भगवान में था। He wanted, वह चाहता था, his faith not be shaken, कि जो उसका विश्वास है भगवान में, not be shaken, वो टूटे नहीं, वो हिले नहीं। तो नेक्स्ट हेडिंग देखते हैं गाइस अब, his kind act of charity. Act of charity का मतलब होता है दान के रूप में किया गया कार्य। तो उसका जो एक दयालुपूर्ण जो कार्य था जो उन्होंने Lencho के लिए किया था। When the post master read the letter, जब डाकपाल ने पत्र को पढ़ा, ही केम टू नो, उसे मालूम हुआ। केम टू नो का मतलब है गाइस मालूम होना, ज्ञात होना। दैट की its writer was a poor farmer, कि इसका जो लेखक है जिसने इस पत्र को लिखा है वह एक गरीब किसान था। हु नीड मनी बैडली, जिसे आवश्यकता थी मनी पैसों की बहुत ज़्यादा। सो इसलिए ही आस्क्ड his employees, उसने अपने कार्यकर्ताओं से कहा, एंड his friends, अपने मित्रों से कहा, टू गिव मनी, पैसे देने के लिए, for this act of charity, इस दान के रूप में जो एक कार्य है उसको करने के लिए। ही हिमसेल्फ, उसने खुद भी, गेव दिया, ए पार्ट, एक भाग, ऑफ his salary, अपनी सैलरी का, तनख्वाह का, उसने खुद भी अपनी सैलरी का एक भाग दिया। He was this able to gather seventy pieces in all, वह डिसेबल इस योग्य हुआ टुगेदर इकट्ठा करने में सेवेंटी पीसीस, सत्तर पीसीस सबको मिलाकर वो इकट्ठा कर पाया था। नेक्स्ट एंड लास्ट हेडिंग देखते हैं गाइज, कॉन्क्लूजन, निष्कर्ष। The post master experienced the contentment, डाकपाल ने अनुभव किया the contentment, संतोष का, खुशी का, ऑफ ए मैन, एक व्यक्ति की, हु हैज परफॉर्म, जिसने किया था ए गुड डीड, अच्छा कार्य, डीड मीन्स कार्य, क्योंकि डाकपाल ने एक अच्छा कार्य किया था तो इस चीज को उसने एक संतोष भरा कार्य महसूस किया। But Lencho, but Lencho called the employees of the post office, लेकिन Lencho ने कहा कार्यकर्ताओं को ऑफ द पोस्ट ऑफिस, डाकघर के, जो डाकघर के थे उनको क्या कहा? As a bunch of crooks. Bunch of crooks का मतलब होता है बेईमानों का गिरोह, बेईमानों का समूह। लेकिन Lencho ने जो पोस्ट ऑफिस के जो एम्प्लॉयज़ थे जिनके द्वारा Post-Master ने पैसे इकट्ठा किया था, उसे क्या कहा? ए बंच ऑफ क्रुक्स, बेईमानों का गिरोह। Because क्योंकि ही रिसीव्ड लेस मनी, उसे प्राप्त हुए थे कम पैसे। What he asked for, जो कि उसने कहा था उसे उतने पैसे प्राप्त नहीं हुए, उसे कम पैसे प्राप्त हुए थे, क्योंकि Post-Master 70 पीसीस कलेक्ट कर पाया तो उसने 70 भेजे, लेकिन उसने भगवान से कितना कहे थे? 100 पीसीस। तो Lencho ने ये सोचा कि जो 30 पीसीस थे वो Post-Master और जो डाकघर के जो कार्यकर्ता थे उन्होंने चुरा लिए, तो इसी वजह से उसने उन सबको क्या कहा था? ए बंच ऑफ क्रुक्स। तो गाइज ये था हमारा Character Sketch of Post-Master. मुझे उम्मीद है आपको ये Character Sketch of Post-Master समझ में आया होगा। और ये था हमारा Character Sketch of Lencho. तो गाइज यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को और हमारे चैनल my A.K.Classes को ज़्यादा से ज़्यादा दूर दूर तक फैलाएं, और जो हमारे टेंथ क्लास के बच्चे हैं, अपने जो आपके मित्र हैं, उनको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही।